तो रुको जरा सबर गरो मुजिक सच कह रहे हैं WWE के पास सबसे शेमफुल मुमेंट्स तो चलिए शुरू करते हैं गाइस साल 2012 की रॉक के एपिसोड में हुआ था एक सेगमेंट क्रीस जरी के और सीम पांक के बीच में और इस सेगमेंट में हमें एक मुमेंट देखनों को मिलता है जब क्रीस जरी को ने सीम पांक के उपर अटाक कर दिया और इसके बाद जरी को सीम पांक के उपर बीर भी फेक दिया लेकिन फ्रेंट्स जब जरी को सीम पांक को किक मानने के कुशिश करता है तब वो खुदी गिड़ जाते है वो भी स्लीप से फ्रेंट्स डरबली के एक फेमास फिमिल रिंग एनॉसर है लिलियान गार्सिया लेकिन फ्रेंट्स जब साल 2012 में रॉक के एक एपिसोड में उन्होंने एंट्री किया तब उनके प्यार से जूते ही निकल गए और इसे खुज दिन बाद जब लिलियान गार्सिया एक बर फिर एंट्री करता है इस बर भी वो गिर जाता है मतलब भाई क्या ही बोलू गाइस 2021 के रोयल लेबल मैच में हुआ था एक लास्ट मैन स्टेंडिंग मैच रोमार डिंग्स और केवी रोमेंच के बीच में और इस मैच में हमें एक मोमेंट देखने को मिलता है जब केवी रोमेंच ने रोमार डिंग्स को हैंकाप्ट से बांद दिया लेकिन गाइस जब पॉल्ले मैन चाबी से उस हैंकाप को खोलने के कोशिश करते है लेकिन वो बारबारी फेल हो जाते है और ऐसे रेजाल ट्रोमार डिंग्स रिफारी को यह अटक कर दिया और इसके बाद जब दूसरे रिफारे आये फिर भी पॉल्लेमेन उस हैंकाप को नहीं खोल पाए और इसलिए रिफारे भी सिर्फ पाचे काउन करे और इसके बाद रुख गए मतलब कि रिफारे को दस काउन करना था और यह बहुती बारा बोस था गाइस कुछ साल पहले डबलबली की एपिसोड में हुआ थे बहुती फानी मॉमेंट्स जब मैट हर्डी और जास्टिन गैब्रियल रिंग में आकर कुछ कर्तब दिखा रहे थे कर्तब तो नहीं लेकिन स्टैल बोल सकता हूँ बट जो भी हो और इसमा मैट हर्डी रिंग रोप के उपर से नीचे गिर गए भई टॉप रोप से नीचे गिर गए गजब बेज जाती है भाई फ्रेंड्स डॉप लीकी रोप के एपिस्ट में होता है एक बैटल रोयल मैश और इस मैच में एंट में ग्रेट खली और एच लान रहे थे लेकिन गईस इस मैच में एक मोमेन ऐसा था जब ग्रेट खली गलती से टॉप रोप के उपर से रिंग से बाहर आ गए लेकिन रिफरी ने उनको नहीं देखा और अगले वीडियो पे तब तक के लिए गुडबाई और स्टे कूल